आध्यात्मिक प्रक्रिया का मतलब बस इतना है कि हम फास्ट फॉरवर्ड में हैं। हमें नारियल और आम से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन चूँकि हम फास्ट फॉरवर्ड में हैं, हम इसे या उसे तोड़ नहीं सकते। तो यहाँ आज चाँद भी फास्ट फॉरवर्ड में है। पूरे 28 दिन चाँद की सारी 28 कलाएँ आप यहीं देख लेते हैं। जो पूरे एक महीने में होता है वो एक सूक्ष्म रूप में यहीं हो रहा है। जब इस तरह का फास्ट फॉरवर्ड हो रहा है तो काफी चीजें बदल रही हैं। एक चीज आप देखेंगे कि खाना, खाने की बात सुनकर आप जीभ मत लटकाइए। नहीं, खाने से मेरा मतलब आपके शरीर से है। आज हम कुछ शेर चीते बुला रहे हैं, वो आपको देखेंगे और सोचेंगे खाना, है ना? खाना मतलब आपका शरीर, खाना ही आपका शरीर बन जाता है, है ना? खाना ही आपका शरीर है। तो जब मैं खाने की बात करूँ तो खास तौर पर पका हुआ खाना सड़ने की प्रक्रिया से कहीं ज्यादा तेजी से गुजरेगा, एक सूक्ष्म तरीके से आम दिनों की तुलना में। हम एक छोटा सा प्रयोग करेंगे। कोई खाने की चीज है? हम थोड़ा खाना लाने वाले हैं, अपनी जीभ मत लटकाइएगा। ये खाने के लिए नहीं है, ये बस आपको दिखाने के लिए है कि ये हमारे सामने ही कितनी जल्दी खराब हो जाएगा। तो हर चीज एक अवस्था से होकर गुजर रही है। अगर आपको ये पहले से पता ना हो। सांबर नहीं है क्या? लाकर इसमें डालिए। वो सिर्फ चावल कैसे खाएँगे? ये सिर्फ खाने के साथ ही नहीं हो रहा है, ये आपके शरीर के साथ और पूरी दुनिया के साथ हो रहा है एक खास तरह से। अगर अगर आपके शरीर में खाना है तो ये आप पर बहुत ज्यादा असर करेगा। यानी दो घंटों में ही आपकी ऊर्जा लगभग 28 दिन बूढ़ी हो जाएगी। इसका मतलब आपका जीवन 27 दिन कम हो सकता है ऊर्जा के स्तर पर, एक सूक्ष्म तरीके से।
We'll, uh, we'll keep watching this as it goes by.
जैसे जैसे ये ग्रहण आगे बढ़ता है हम इसे देखते रहेंगे।
खाना अभी अच्छा है, खा लें क्या? अभी ये अच्छा है। अभी तक तो ये खाना ठीक है। आप अगले एक से डेढ़ घंटे तक देखते रहिए, इस खाने में बदलाव आएगा हमारे यहाँ बैठे बैठे, ठीक है? अब हम इसे रखे रहने देते हैं, ये और पकेगा। तो पूर्ण चंद्र ग्रहण के दिन इतनी सारी चीजों का ध्यान इसलिए रखा जाता है क्योंकि आप 28 दिनों से होकर गुजरते हैं, सिर्फ दो घंटों में, लगभग दो घंटों में।
Approximately two hours' time.
तो आज खास दिन है क्योंकि धरती के अलाइनमेंट के कारण आज धरती पर कुछ ऐसी चीजें होती हैं कि हर वो चीज जो अपनी प्राकृतिक अवस्था से दूर हो चुकी है वो कुदरती तौर पर इस दिन बहुत जल्दी खराब होती है। हमने ऐसा कोई प्रयोग नहीं किया है, पर मैं बहुत विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि मान लीजिए कि हम ये एक्सपेरिमेंट करें कि एक लाश कितनी जल्दी सड़ती है, तो इस दिन ये और दिनों के मुकाबले अधिक तेजी से होगा। किसी को प्रयोग करके देखना चाहिए। अगर कोई पैथोलॉजी लेबोरेटरी में काम कर रहा हो तो उसे यह प्रयोग करना चाहिए। पर मैं आपको यह खाने के साथ होता दिखा सकता हूँ, पका हुआ खाना, क्योंकि ये एक लाश के समान है, यानी ये अपनी प्राकृतिक अवस्था से दूर जा चुका है। ये अपनी प्राकृतिक अवस्था में कैसा था और अब कैसा है, ये दूर जा चुका है। हम अभी भी इसे खा सकते हैं, ये अभी भी हमें पोषण देगा, जबकि ये मर चुका है, तब भी ये हमें पोषण देता है। लेकिन देखिए अब ये कितनी शांत हो गई है, जरा भी उत्साह नहीं है। जब हमने पहली बार जांचा तो वो इस दिशा में घूम रही थी। अभी ये बस ये ये अभी भी पूरी तरह तामसिक नहीं हुआ है, पर हो जाएगा, बस होने ही वाला है। अगले 15-20 मिनट में आप देखेंगे, अगर हम इसे जांचें तो माला घड़ी की उल्टी दिशा में घूमेगी।
जब चाँद का छोटा सा हिस्सा ही दिखेगा, आप देखेंगे कि ये तेजी से इस दिशा में घूमेगी। तो अगर यह खाना आपके पेट में होता, अगर आप शाम सात बजे खाना खा लेते और यहाँ बैठे होते, तो ये आपके अंदर हो रहा होता। तो मैंने सोचा कि बेहतर होगा कि ये आपके अंदर होने के बजाय बाहर हो, वरना खाना पेट के अंदर सड़ता। अगर हम भौतिक विज्ञान के नजरिए से देखें, अगर भौतिक विज्ञान के सीमित दायरे में आपकी जाँच करें, तो एक स्तर पर आप बस दिल, गुर्दा, लिवर, फेफड़े वगैरह हैं। हम जानते हैं आज ये सब बदले जा सकते हैं। क्या आप बदले जा सकते हैं? देखते हैं सांभर का क्या हो रहा है। यह महत्वपूर्ण है, है ना? आप देख रहे हैं? क्या आप इसे देख सकते हैं? यह तेजी से नेगेटिव होता जा रहा है। देखिए, हमने आपसे कहा था कि खाना न खाएँ। दिल्ली में वो लोग जो आज खा रहे हैं, उनका क्या करें?
This is going through a whole phase. What
ये एक पूरे दौर से गुजर रहा है। जो 28 दिन में होता है, वो सूक्ष्म रूप से ऊर्जा के स्तर पर इस दो घंटे के समय में हो रहा है। कुल कितने मिनट हुए? सौ, एक सौ तीस मिनट
eclipse? Huh? Fifty.
चंद्र ग्रहण को।
So fifty.
ये कुल दो घंटे के आसपास है, है ना? लगभग तीन घंटे के आसपास। इन तीन घंटों में जो 28 दिन में होता है, वो अभी हो रहा है। आपके यहाँ बैठे-बैठे आपके शरीर के साथ भी ये हो रहा है। आपको इसे महसूस करने में सक्षम होना चाहिए, मगर आप इसे महसूस नहीं कर पा रहे हैं। इसीलिए सांभर आपको वो बता रहा है जो आपका दिमाग आपको नहीं बता पा रहा। तीन घंटे या उससे कम समय में हम इसे 40 मिनट से भी कम समय से देख रहे हैं। एक घंटे के अंदर जो पौष्टिक खाना था वो जहर में बदल रहा है। ये यहीं हो रहा है हमारे सामने। अगर आप इसे खाते हैं तो क्या होगा? क्या मैं मर जाऊँगा? दुर्भाग्य से नहीं। मैं दुर्भाग्य इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर अगर आप इसे खाकर तुरंत मर जाते तो एक कानून बन चुका होता कि ग्रहण के दिन कोई भी पका हुआ खाना नहीं खाएगा। पर चूँकि वो सूक्ष्म रूप से हो रहा है।